8 नवंबर को Chandra Grahan, आठ राशियां होंगी महाधनवान। दोस्तों, साल 2022 का दूसरा Chandra Grahan 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। आठ राशियां होंगी महाधनवान। जी हाँ दोस्तों, 8 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाले साल 2022 के दूसरे Chandra Grahan के प्रभाव से 12 राशियों में से आठ राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। इन आठ राशियों का भाग्य सातवें आसमान पर रहने वाला है। आपको बता दें कि आठ राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं, ये महाधनवान बनने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वो खुशनसीब और भाग्यशाली आठ राशियां कौन-कौन सी है जो कि 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाले साल 2022 के दूसरे Chandra Grahan के प्रभाव से करोड़पति बनने वाली हैं, महाधनवान बनने वाली हैं। ये आठ राशि वाली अब धन से मालामाल होने वाली हैं। इस वीडियो में हम आपको इन्हीं आठ खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप लोगों से विशेष अनुरोध है कि वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा। हो सकता है इस राशियों में से एक राशि आपकी भी शामिल हो सकती है। साथ ही साथ बताएंगे कि इसका सूतक काल और भारत में कहां-कहां दिखाई देगा, कौन-कौन से देश में दिखाई देगा। साथ ही गर्भवती महिलाओं को किस प्रकार से सावधानी बरतने की ज़रूरत है, क्या खाना चाहिए, क्या सावधानी बरतें, ये भी जानकारी देंगे। इस दौरान गर्भवती गर्भवती महिलाओं को क्या उपाय करने चाहिए, यह भी हम आपको बताएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि 8 नवंबर को लगने वाले साल 2022 के दूसरे Chandra Grahan के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो में आपको प्राप्त होने वाली है। साथ ही कौन सी वो भाग्यशाली राशियां रहेंगी जो इस बार के Chandra Grahan में महाधनवान बनने वाली हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। इसलिए वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, हो सके तो दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, साल 2022 का दूसरा और आखिरी Chandra Grahan 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में Chandra Grahan को एक विशेष घटना माना जाता है। इसका प्रभाव चर अचर जगत पर संपूर्ण जीव जंतु पर पड़ता है। साल 2022 का अंतिम Chandra Grahan 8 नवंबर दिन मंगलवार को लगेगा और ये इस बार काफ़ी प्रभावशाली Chandra Grahan रहेगा। बता दें दोस्तों कि काफ़ी भयंकर और प्रभावशाली Chandra Grahan रहने के कारण कुछ विशेष राशियों की किस्मत चमकने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 2022 का ये यानी दूसरा जो Chandra Grahan है, ये बहुत ही यानी कि कुछ राशियों के लिए शुभ रहेगा, लेकिन कुछ राशियों को सावधानी भी बरतने की ज़रूरत है। इससे पहले मई के महीने में लगा था, अब ये दूसरा Chandra Grahan लगने जा रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2022 का दूसरा Chandra Grahan ये जो लगेगा ये 8 नवंबर को भारतीय समय के अनुसार दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर सैंतीस मिनट सत्ताईस मिनट तक रहेगा।
आपको बता दें कि ये काफ़ी लंबी अवधि वाला Chandra Grahan रहेगा। Chandra Grahan तब होता है जब सूर्य धरती पर चंद्रमा एक सीधे होते हैं तथा पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में होती है, तब Chandra Grahan की स्थिति बनती है। ये Chandra Grahan भारत समेत दक्षिणी पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी पूर्वी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिक और हिंद महासागर में नजर आएगा। भारत के लगभग सभी राज्यों में दिखाई देगा, खासकर पूर्वी और उत्तरी राज्यों में सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। Chandra Grahan का सूतक काल Chandra Grahan लगने से 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। दोस्तों, साल 2022 का ये जो दूसरा Chandra Grahan है भारत में भी दिखाई देगा, इसलिए इस ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य होगा। धार्मिक परंपरा के अनुसार Chandra Grahan के दरमियान, सूतक के दरमियान यानी जब सूतक लग जाता है तो कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। खासकर इस समय यानी कि जो गर्भवती महिलाएं हैं वो बाहर ना निकलें और गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दरमियान एक बंद कमरे में रहना है, खिड़कियां और दरवाजे बंद करके रखना है। साथ ही साथ इस समय आप खाना पीना बिल्कुल ना बनाएं और ना ही खाएं। खाने पीने की चीज़ों में तुलसी दल पहले से ही डाल दें। रोगी वृद्ध बच्चों को छोड़कर किसी को भी भोजन नहीं खाना चाहिए, नहीं पकाना चाहिए, क्योंकि ये दूषित माना जाता है। और साथ ही जब ग्रहण लगा हो तो इसमें आप मंत्रों का जाप करें। गर्भवती महिलाएं खासकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ज़्यादा से ज़्यादा भगवान की चर्चना करें, लेकिन मूर्तियों को ना छुएं। पूजा पाठ करना बंद कर दें ग्रहण के समय। और जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो गर्भवती महिलाएं या फिर पूरे घर के सदस्य नहा नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें। फिर आप उचित सामर्थ्य के अनुसार आप यथा योग संभव दान जरूर करें, यानी कि जो गरीब निर्धन है उन्हें दान जरूर करें। दोस्तों, इस बार का यह Chandra Grahan बहुत ही विशेष रहेगा, खासकर कुछ राशियों के लिए। आठ राशि वाले इस बार इस Chandra Grahan पे महाधनवान बनने वाले हैं। ये मेष राशि में Chandra Grahan लगेगा भरणी नक्षत्र में, इसलिए मेष और भरणी नक्षत्र के लोगों को बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है। तो आइए अब जान लेते हैं एक एक करके इन राशियों का हाल कि कौन-कौन सी राशि जो भाग्यशाली होने वाली है। तो दोस्तों, सबसे पहली महाभाग्यशाली जो राशि आती है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, व्यापार में वृद्धि होगी, कार्य क्षेत्रों में लाभ होगा। यह Chandra Grahan आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। इस Chandra Grahan में के दरमियान आपको विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी, कार्यों में लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होगा, कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। व्यापारी वर्ग के लिए काफ़ी विशेष रहेगा, धन संपत्ति का लाभ होगा, अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा, कार्य क्षेत्र में आपको लाभ होगा, लगातार आमदनी बढ़ सकती है। जो कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होगा। बता दें कि अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि का आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी लग सकती है, धनवान बन सकते हैं, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, विशेष धन लाभ होगा और इसमें प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी, दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा, जीवन साथी से संतान को लेकर प्राप्ति होगी, धन लाभ की प्राप्ति होगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, कारोबार का विस्तार करेंगे। अब अगली तीसरी जो राशि आती है वो है यहाँ पर धनु राशि। धनु राशि का आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, जमीन प्रॉपर्टी बेचकर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। लगातार आमदनी बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। कारोबारियों के लिए काफ़ी विशेष रहेगा, धन संपत्ति का लाभ होगा, अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा, लगातार आमदनी बढ़ सकती है। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे थे, पेंडिंग थे। आज यानी कि कहा जाए तो आपको विशेष यानी कि इस समय Chandra Grahan के दरमियान लाभ होगा। अब अगली चौथी जो राशि आती है वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि का आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, व्यापारियों के लिए काफ़ी खास रहेगा, धन संपत्ति में लाभ होगा और इसमें नई जॉब लगेगी, नई जॉब में सफलता प्राप्त होगी, विदेश की यात्राएं होंगी, विदेश जाने के सपने साकार होंगे, विदेशी कंपनी से लाभ होगा। अगर विदेश में कोई कार्य रुका हुआ था तो वो भी पूरा होगा। साथ ही साथ नई जॉब, बड़े अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा, उच्च अधिकारी आपके कार्य क्षेत्र से काफ़ी काफ़ी प्रसन्न रहेंगे। कुछ महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग बन रहे हैं, लगातार आमदनी बढ़ सकती है, कुछ अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे, सफलता मिलने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। यानी कि इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में भी आपको विशेष लाभ होगा, दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। अब अगली राशि पांचवी राशि आती है मीन राशि। मीन राशि को बता दें कि इस बार का Chandra Grahan आपके लिए शुभ रहेगा, व्यापारियों के लिए भी अच्छा रहेगा, घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी, कामयाबी दस्तक देगी, कई कार्य क्षेत्रों से सफलता मिलेगी, कोई शुभ कार्य हो सकते हैं, अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे, धन खर्चों में कमी आएगी और कोर्ट कचहरी के मामले में अगर कोई विवाद चल रहा था तो उसमें राहत भरी सांस मिलेगी, धन खर्चों में कमी आएगी, आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत देखने को मिलेगी, प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। इसमें कार्य क्षेत्र में चल रहे विवाद भी खत्म होंगे और वित्तीय मामलों में हालांकि यह असर पड़ेगा, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब अगली छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर कर्क राशि। कर्क राशि के आपको बता दें कि आपको लाभ होगा, अच्छे क्षेत्रों से लाभ होगा, कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं और भागदौड़ बनी रहेगी। हालांकि यह भागदौड़ आपके लिए काफ़ी अच्छी रहने वाली है, आमदनी के स्रोत को बढ़ा सकती है, लगातार आपके व्यापार को में भी तरक्की के योग बन सकते हैं, कुछ अच्छे कारोबार की स्थापना करेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कुछ महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा, लगातार आमदनी बढ़ेगी। अब अगली सातवीं जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है मिथुन राशि।
मिथुन राशि को बता दें कि स्थिति काफ़ी अच्छी रहेगी, व्यापारियों के लिए भी अच्छा रहेगा, धन में दुगने धन लाभ हो सकता है और इसमें आप शिक्षा में सुधार देखने को मिलेगा। कंपटीशन प्रतियोगी परीक्षा में भाग ले सकते हैं। भागदौड़ बनी रहेगी, यह भागदौड़ आपके लिए अच्छी रहेगी। लगातार आय में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। कुछ महत्वपूर्ण सफलता मिलने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। इसमें स्थिति काफ़ी विशेष रहेगी। लगातार आय बढ़ सकती है। व्यापारियों के लिए भी काफ़ी खास रहेगा। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। लगातार आमदनी बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। अब अगली राशि है यहाँ पर आठवीं, वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि का तो बता दें कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। साथ ही साथ आमदनी का स्रोत बढ़ सकती है। कार्यक्षेत्र में लाभ होगा। व्यापारियों के लिए भी खास काफ़ी खास रहेगा। कुछ महत्वपूर्ण सफलता मिलेगी। कुछ स्थिति धन की स्थिति, कारोबार की स्थिति मजबूत रहेगी और इसमें विदेश की यात्राएं होंगी। विदेश जाने के सपने साकार होंगे। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। कार्यक्षेत्र में लाभ होगा। तो दोस्तों ये आठ राशियाँ इस बार के Chandra Grahan में बहुत ही शुभ रहेंगी, बहुत ही लकी रहेंगी। आठ राशियों को महाधनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों इस बार का Chandra Grahan बहुत ही शुभ रहेगा इन आठ राशियों के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय चंद्रदेवाय नमः।